स्पेन के महान दार्शनिक जॉर्ज संटाइना ने कहा था दोज वो कांट रिमेंबर दे हिस्टरी और कंडेम्ट रिपीट इट जो लोग अपना एतिहास याद नहीं रखते वो उसी एतिहास को दोहराने के लिए अभिशप्त हो जाते हैं नमस्कार मैं हूँ मनोज मुंतशिर और आज मैं एतिहास का वो पन्ना खोलूँगा जो आपको व्यथित करेगा विचलित करेगा और हो सकता है लजजद भी करे मैंने हमेशा प्रयास किया कि भारत का सौनडिम अतीत मेरी वानी से होकर आप तक पहुँचे लेकिन जो सौनडिम नहीं है जहां एहंकार और अत्याचार की कालिमा है वो भी हमारा है हम उसे अंदेखा तो नहीं कर सकते आज मैं आपको ले जाऊंगा 5000 वर्ष पहले द्वापर युक्के हस्तनापुर में जहां एक द्यूत सभा, एक जुआ घर में कुरुवंश के पुत्रवधू, पांडवों की पत्नी, राजा दुरुपत की बेटी और भगवान कृष्ण की सखी देवी द्रौपदी का वस्त्र हरन हो रहा है कौन थी द्रौपदी? महा भारत में हमें पहली बार द्रौपदी का वणनन उस स्वयंबर में मिलता है जहां अरजुन ने मचली की आख में तीर भेद कर स्वयंबर जीत लिया और द्रौपदी ने उन्हें पती रूप में स्वयकार किया लेकिन द्रौपदी के जन्म की कथा बहुत अद्भूत है। गुरु द्रोणाचारी के एक घनिष्ट मित्र हुआ करते थे। पंचाल के राजा द्रौपद। समय का फेर दीखिए। मित्रता ने एक ऐसा मोन लिया कि द्रोणाचारी के हाथुं द्रौपद को घोर अपमान जहना पड़ा। अपने अपमान का प्रतिशोध लेने के लिए राजा दुरुपद ने ठान लिया कि वो ऐसी संतान को जनम देंगे जो धर्ती के महांतम धनुरधारी गुरु द्रोन का अंत कर सके। इतिहास ने पुत्र को द्रश्ट द्यूम्न के नाम से याद रखा और पुत्री को द्रौपदी के नाम से। ऐसे पराक्रमी की बहन थी द्रौपदी और पत्मी किसकी जो कांडी उठाए तो पाताल भेत के रखते। वो अरजुन वो भीम जो गदा लहराए तो काल भी घुटने टेकते। लेकिन हुआ क्या। उस दिन भरी सभा में एक वस्त्र में लिप्टी हुई द्रौपदी को बालों से खीच कर लाया गया और सब देखते रह गए। जो हुआ उसे सहना तो छोड़िये कहना कठिन है। फिर भी मैं कहने की कोशिश करूँगा क्योंकि मैं भी अगर मौन रह गया तो उस अधरम का भागिदार बन जाओंगा जो भीश्म पतामा को अंतिम चड़ों में शर्षयया के तीरों से भी अधिक पिला देता रहा। युधिस्ठिर जुए में अपना राश पाठ अपनी संपत्ति अपने चारों भाई और अंत में खुद अपने आपको भी हार गए। खेल यहीं रुख जाता तो ठीक था लेकिन कर्ण के मुख से वो शब निकल पड़े जिन्होंने हमेशा हमेशा के लिए भारत वर्ष की असमिता को लज्जित कर दिया। कर्ण बोला अभी वो म्रगनैनी वो एहंकारी द्रौपदी बाकी है युदेस्ठिर उसे दाओं पर लगाओ। को भी लज्जत कर देती है। दुर्योधन ने संकेत दिया और सभा में बैठा हुआ उसका नीच भाई दुशाशन उठकर द्रौपदी के कख्षकी और चल पड़ा। द्रौपदी को उसने सभा में चलने का आधेश दिया तो द्रौपदी ने एक नजर अपने आपको देखा। वो रजस्वला थी, मासिक धर्म से गुजर रही थी और इसलिए सिर्फ एक वस्त्र में लिप्टी हुई थी, ना कोई श्रंगार, ना कोई अभूशन, ना पाउं से सर तक उनका बदन ढखने वाले वस्त्रौपदी को देखा और लपक कर उनके बाल पकड़ लिए, घसीट तहुआ चल पड़ा वो राजसभा की ओर, द्रौपदी पीड़ा से कराह उठी, हाथ जोड कर गिलगडाई, जो मुझे पहचानते हैं वो तो पहचान जाएंगे, जो नहीं पहचानते हैं, उन्हें क्या कहोगे दोशाशन, कि मैं महाराश पांडू की पुत्र वधू, और अगर जेश्ट माताश्री मिल गई, गांधारी, वो पूश बैठी, कि क्या गसीटते ले जा रहे हो, तो क्या कहोगे कि तुम कुरुवंश की मर्यादा को बालों से पकड़ कर गसीटते हुए ले जा रहे हो, लेकिन कहां एक सती का चीतकार, और कहां सत्ता का एहंकार, द्रौपदी कुरुवंश की बहु एक कपड़े में लिप्टी हुई, भीश्म पितामा की आखें जुक गई, पंचाली ने वो जुकी हुई आखें देखी तो बोल पड़ी, आखें जुकाने से क्या होगा पितामा, मैं आपकी कुल वधू द्रौपदी एक वस्त्र में लि शिर्वात देंगे, आप तो जेस्ट कुरु हैं, महावीर हैं, महाविद्वान हैं, बताइए, क्या आपने केवल कुरु सिंघासन की रक्षा का वचन लिया था, क्या कुरु मर्यादा का कोई महत्व नहीं है, आप जैसे महापुरुष, शूर वीर को इस तरह मुँ छुप की यही परंपरा है, आपके मुँ से उत्तर बाके मैं चुप हो जाऊंगी, पिता मा, कुछ तो कहिए, द्रौपदी एक बच्ची की तरह अपने पिता मा के आगे बिलक उठी, जब मैंने पहली बार आपके चरण चुए थे, आपने मुझे सवभागिवती होने का आशिरव किया, कि आप भी मेरे इस अपमान के भागिदार नहीं हैं, और यदि नहीं हैं, तो उठाइए अपना धनुष और छेद दीजिए उस जिब्या को, जिसने आपके कुल वधु द्रौपदी को दासी कहने का अपरात किया है, आप पाप के व्रक्ष की चाया में बैठे हैं, उठ जाईए, आपको तो शास्त्रों का ग्यान है पितामा, बताइए कि जो व्यक्ति स्वयम अपने आपको जुए में हार चुका हो, वो कौन होता है किसी और की सोतंत्रता, किसी और के स्वाभिमान को दाओं पर लगाने वाला, मैं अपने प्रश्न का उत्तर मांग रही जो हर प्रानी की मा है, ये प्रश्न कर रहा है इस देश का भविश जिसे आपके पूरवज चक्रवर्ती महराज भरत से अपना नाम मिला है, मेरा महर्क दर्शन किजिए पितामा, भीश्म भरी हुई आँखों से बोले, क्या उत्तर दूं पुत्री, पुत्री ये एक संबो की बात कर रही हूँ, जो पिखल कर आशू बन गया और मेरी आखों से बह निकला, यदि पत्नी पती की संपत्ति होती है, तो जब मेरे पती अपने को जुए में हारे, साथ में मुझे भी हार गए, तो फिर मैं दाओं पर कैसे लगी, और यदि पत्नी पती की संपत्ति नही यदि मैं आपकी पुत्री होती तो आप मेरा ये अपमान चुपचाप सहन नहीं करते मुझे कुल वधू कहिए क्योंकि मैं देखना चाहती हूं कि इस सभा में अर्ध नगन खड़ी हुई द्रौपदी को कुल वधू कहते हुए आपकी जिभ्या लड़ खलाती है या नहीं भ बड़े भाग्यवान है जो नेत्रहीन जन में नहीं तो आज अपनी सभा में अपनी ही पुत्रवधू की दुरदशा देखकर अवश्य नेत्रहीन हो गए होते नेत्रहीन धत्रास्ट अब शब्दहीन भी हो चुके थे एक निरलज मौन के सिवा कुछ नहीं था उनके पास अपनी बहु को देने के लिए असहाय द्रौपदी ने सभा में चारों ओर देखा गुरु द्रोण दिखाई दिये उसे आस जगी के कोई और नहीं तो शायद वो इसा न्याय पर अंकुष लगाएं क्यूंकि वो कभी उसके पिता के परमित्र हुआ करते थे द्रौपदी न वाच किस संबन्ध से आपका च्रण स्पर्श करूं बेटी या बहु द्रौणाचारी ने भी अपने होटों पर मौन के ताले लगा लिए द्रौपदी को वो चण निकट आता दिखाई दे रहा था जब उसके तन का अंतिम वस्त्र भी साथ छोड़ देगा उसे आभास हु जो इसके मर्यादा की रक्षा करने के लिए वचन पद्ध थे वो बोल उठी यूधस्टिर से तुम होते कौन हो मुझे दाओं पर लगाने वाले मुझे हारने वाले जिदि तुम्हें अपनी पत्नी को हारने का अधिकार हो भी तो मैं केवल तुम्हारी पत्नी नहीं हूँ मैं पांचों पंडवों की पत्नी हूँ क्या मुझे दाओं पर लगाने से पहले इन्होंने तुमसे पूछा था नकुल सहदेव तुमसे पूछा था तुमसे आग्या ली थी क्या तुमने इन्हें आग्या दी थी सरुस्रेष्ठ धनुर्धर अरजुन मशली की आँख भेथ कर मेरा स्वयमबर जीतने वाले शूरवीर क्या तुम्हें मेरी रोती हुई आखे नहीं दिखाई देती क्या तुमने मेरा स्वयमबर इसलिए जीता था कि एक दिन मैं दाओं पर लगा दी जाओं और तुम्हारा गांडिव लकडी के टुकले की तरह धरती पर दरा रह जाए धर्मराज जुधिस्टर जुआ तो पहले भी कई बार खेला गया है लेकिन किसी ने अपनी रखेल तक को दाओं पर नहीं लगाया और आपने अपनी ब्याता को दाओं पर लगा दिया दिकार है दुर्वपदी के सभी मान मनुहार सभी उलाहने सभी प्रश्न और सभी प्रार्थनाए विर्थ चली गई दुर्योधा ने एक निरंको शाधी की तरह चंगार उठा नंगा कर दो मेरी इस दासी को जरा मैं भी तो देखूं जिसे मैंने जुए में जीता है वो बिना वस्तरों के दिखती कैसी है दुशाशन तो जैसे इसी आदेश के लिए प्रतीक्छारत था उसके हाथ दुर्वपदी की चीर की और ऐसे बढ़े जैसे कोई नाग अपने शिकार की और जपड़ता है भरी सभा के सामने दुर्वपदी के बदन से सारी खिशने लगी वो दुर्वपदी जिसके शरीर को पवन भी नहीं छू सका सूरी का प्रकाश भी नहीं देख सका आज अपने पतियों के होते हुए पितामा और गुरुओं के होते हुए निर्वस्त्र हो रही थी अब पंचाली किस से आस लगाती कौन था सिवाय द्वार का धीश के जो उसकी असमिता को आदर देता चीर का एक कोना अपने दातों तले दबाके द्रौपदी मन ही मन पुकार उठी मेरी लाश बचाओ गिर्धारी कृष्ण ने अपनी सकी को निराश नहीं किया उसकी चीर में अपने विराट स्वरूप के धागे जोड़ दिये दुशाशन के हाथ ठक गए खीशते खीशते लेकिन द्रौपदी क्या द्रौपदी के नाखून का एक अंश भी निर्वस्त्र नहीं कर सका उस दिन हस्तेनापूर में जो हुआ उसकी परणीत ये हुई कि सौ पुत्रों के होते हुए भी गांधारी निस संतान मरी कुरुक छेत्र में इतनी चताएं जली के आज पांच हजार वर्षों बाद भी धुए से असमान काला है और कर्ण वो धर्मनिस्ट कर्ण जो उस दिन अधर्म का साथी और साक्षी बना रहा अपने प्राण त्याकते हुए उसे बस एक पश्तावा था अभी भी शुब्र उर की चेतना है अगर है तो यही बस वेदना है वधु जन को नहीं रक्षण दिया क्यों समर्थन पाप का उस दिन किया क्यों न कोई योग निश्कृति पा रहा हूं लिए ये दाह मन में जा रहा हूं करण ने मन ही मन द्रवपदी से चमा मांगते हुए अपने प्राण त्याग दिये महा भारत में दुरभाग्य की सभी सीमाएं पार हो गई लेकिन भारत वर्ष का सनाता ने थेहास अगनी की ज्वालाओं से जन्मी अपनी विलक्षन पुत्री पर सदाय गवरवान वित रहा सनातन ने द्रवपदी को पंच कन्याओं में अस्थान दिया और उसे ब्रम्हांड की सबसे पवित्रिस्त्री सोईकार किया मेरे पास आज ये कथा सुनाने का न कोई पर्वथा न कोई ओचित्ति न कोई कारण फिर भी मैंने ये कथा सुनाई ताके हमें अपना इतिहास याद रहे और उसके कलंकित पन्ने हमें फिर कभी न दोहराने पड़े आपने धैरी से सुना आपका अभार जब दोहराने रहे हमें वार आपका अजयाओ आपका अभार उलाओ आपका आपका प्रेल आपका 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 झाल झाल